Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जो बादामी के या फिर वातापी के जो चालुक्य थे उनके बारे में जो इतिहास, उनके इतिहास से संबंधित जो जानकारी मिलती है और जिन साधनों से जानकारी मिलती है उन साधनों के बारे में हम आज जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए, इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया है जिसमें चालुक्यों के बारे में और चालुक्यों की तीन जो शाखाएं थी उनके बारे में, सबके बारे में हमने अच्छे से आपको समझाया था। तो पहले वाले वीडियोज़ को देखिएगा, आप वो वीडियो देखेंगे तो उसके बाद आपको ये वाला वीडियो भी अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए, हम आपको थोड़ा सा बताते हैं चालुक्यों के बारे में। तो देखिएगा, जो दक्षिणापथ है वह मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत था। जब मौर्यों की शक्ति कमज़ोर हो रही हो रही थी और भारत में अनेक प्रदेश मौर्यों की अधीनता से मुक्त होकर स्वतंत्र होने लगे थे, तो दक्षिणापथ में सातवाहन वंश ने अपने एक पृथक राज्य की स्थापना की। अब क्या होता है कि सातवाहनों ने मगध तक अपने साम्राज्य का विस्तार कर लिया था। शक सातवाहन संघर्षों के कारण सातवाहन वंश भी कमजोर पड़ गया। तो दक्षिण में अनेक नए राजवंशों का जन्म हुआ था। इनमें जैसे कि वाकाटक है, कदम्ब है, पल्लव वंश हैं, इनके नाम महत्वपूर्ण हैं। और इन्हीं वंशों में से एक चालुक्य राजवंश आता है जो एक इतिहास में काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस वंश से संबंधित कई बार क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ठीक है, तो देखिएगा जो चालुक्य राजवंश है इसकी तीन शाखाएं थी, हमने आपको पहले भी बताया कौन कौन से थे। बादामी या वातापी के चालुक्य जो मूल शाखा थी, और वेंगी के चालुक्य इन्हें पूर्वी शाखा भी कहा गया है, और कल्याणी के चालुक्य इन्हें हम पश्चिमी शाखा भी कहते हैं चालुक्यों की। तो चालुक्यों की मूल शाखा थी बादामी के चालुक्य, और चालुक्यों की पूर्वी शाखा थी वेंगी के चालुक्य, चालुक्यों की पश्चिमी शाखा थी कल्याणी के चालुक्य। ठीक है, तो इधर हम लोग इस वीडियो में बादामी के चालुक्यों के जो ऐतिहासिक स्रोत हैं उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं बादामी या वातापी का chaaluky vansh के इतिहास की जानकारी के साधन। तो देखिए, जो बादामी है इसके chaaluky vansh के इतिहास के जो प्रमाणिक स्रोत हैं वो अभिलेख हैं, और सबसे पहले आता है एहोल अभिलेख। तो जे जो ये एहोल अभिलेख है ये आधुनिक कर्नाटक प्रांत के बीजापुर जिले में स्थित है और यह लेख एक प्रशस्ति के रूप में है तथा इसकी भाषा संस्कृत है और जो इसकी लिपि है वो दक्षिणी ब्राह्मी लिपि है। इस लेख की रचना रवि कीर्ति ने की थी। तो देखिए, कई बार पूछ लेते हैं एहोल अभिलेख है ये किस शासक से संबंधित है, किस वंश से संबंधित है, कहाँ स्थित है, इसके लेखक कौन थे। ठीक है, तो ये स्थित कहाँ पे है? कर्नाटक प्रांत के बीजापुर जिले में। और इसकी भाषा क्या है? संस्कृत भाषा, और ये एक प्रशस्ति के रूप में है। इसकी लिपि दक्षिणी ब्राह्मी लिपि है और इस जो लेख के जो रचनाकार हैं वो है रवि कीर्ति। और ये पुलकेशिन सेकंड के बारे में जानकारी प्रदान करता है और इनमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय का मतलब जो भी अभिलेख हैं उनमें सबसे प्रमुख जो अभिलेख है वो है एहोल का अभिलेख। और एहोल का अभिलेख है ये चालुक्य शासक पुलकेशिन सेकंड का है। हमने आपको बताया कि जो वातापी के जितने भी शासक उनमें पुलकेशिन सेकंड सबसे शक्तिशाली शासक था। और जो एहोल अभिलेख है इसमें शक संवत पाँच सौ छप्पन अर्थात छह सौ चौंतीस ईस्वी की तिथि अंकित है। इस अभिलेख में पुलकेशिन द्वितीय की उपलब्धियों का वर्णन हुआ है। इसके साथ ही साथ इससे हम पहले का चालुक्य इतिहास तथा पुलकेशिन के समकालीन लाट, मालवा, गुर्जर आदि देशों के शासकों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। हर्षवर्धन के साथ पुलकेशिन के युद्ध पर भी इस अभिलेख द्वारा प्रकाश डाला गया है। तो हर्षवर्धन जो था उसके साथ पुलकेशिन का युद्ध हुआ था, इसके बारे में भी हमें एहोल अभिलेख से पता चलता है। साहित्य की दृष्टि से भी इसका महत्व है और इसकी रचना कालिदास तथा भारवी की जो काव्य शैली है उस पे की गई है। प्रशस्ति के अंत में लेखक ने दावा किया है कि उसने इसे लिखकर कालिदास तथा भारवी के समान ही यश प्राप्त किया है। ठीक है, तो ये था आपका एहोल अभिलेख। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं एहोल अभिलेख किसका है और एहोल अभिलेख है इस पे कौन सी तिथि अंकित है। ठीक है, तो देखिएगा जो एहोल अभिलेख है इसके अलावा कुछ अन्य लेख भी मिलते हैं जो चालुक्य के इतिहास पर महत्वपूर्ण प्रकाश डालते हैं। तो देखिएगा और कौन-कौन से अभिलेख हैं। सॉरी, अब देखिएगा आप शिलालेख, तो बादामी का शिलालेख, महाकूट का लेख, हैदराबाद दानपत्राभिलेख, विदेशी विवरण। ठीक है, तो देखिएगा बादामी के शिलालेख। तो बादामी के किले में एक शिलाखंड के ऊपर खुदा हुआ ये शिलालेख है। इस शिलालेख की खोज 1941 ईस्वी में हुई। इसमें शक संवत चार सौ पैंसठ अर्थात पाँच सौ तैंतालीस ईस्वी की तिथि अंकित है। इसमें बल्लभेश्वर नामक चालुक्य शासक का उल्लेख मिलता है, जिसने बादामी के किले का निर्माण करवाया था तथा अश्वमेध आदि यज्ञ किए थे। इसकी पहचान पुलकेशिन प्रथम से की जाती है। ठीक है, महाकूट का लेख, यह है स्थान बीजापुर जिले में स्थित है। इस लेख की तिथि 602 ईस्वी है। इसमें chaaluky vansh की प्रशंसा की गई है तथा उसके शासकों की बुद्धि, बल, साहस तथा दानशीलता का उल्लेख हुआ है। कीर्तिवर्मन प्रथम की विजयों का विवरण महाकूट का जो लेख है इससे मिलता है, ज्ञात होता है।
हैदराबाद दान पत्राभिलेख यह शक संवत 534 अर्थात 612 ईस्वी का है। इस लेख से पता चलता है कि पुलकेशिन सेकंड ने युद्ध में सैकड़ों योद्धाओं को जीता तथा परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। इन सभी लेखों के अलावा भी जैसे कर्नूल, तलमंची, नौसारी, गढ़वाल, रायगढ़, पट्टडकल आदि स्थानों से बहुसंख्यक ताम्रपत्र और लेख भी प्राप्त हुए। इनसे चालुक्यों का कांची के पल्लवों के साथ संघर्ष तथा पुलकेशिन द्वितीय के बाद के शासकों की उपलब्धियों का विवरण प्राप्त होता है। अब देखिएगा विदेशी विवरण जिससे चालुक्यों के बारे में पता चलता है। लेखों के साथ साथ चीनी यात्री वेनसांग तथा ईरानी इतिहासकार ताबरी के विवरणों से भी चालुक्य वंश के इतिहास पर प्रकाश पड़ता है। वेनसांग ने पुलकेशिन द्वितीय की शक्ति की प्रशंसा तथा उसके राज्य की जनता की दशा का वर्णन किया है। ताबरी के विवरण से ईरानी शासक खुसरो द्वितीय तथा पुलकेशिन द्वितीय के बीच राजनयिक संबंधों की सूचना मिलती है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने चालु जो चालुक्यों की शाखा, जो वातापी के चालुक्य हैं, उनके बारे में जानकारी प्राप्त जानकारी प्रदान करने वाले साधनों के बारे में जानकारी प्राप्त की और ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। इसी प्रकार से हम आगे के वीडियोज़ में आपको अन्य वंशों के बारे में भी बताएंगे जो इतिहास विषय से संबंधित हैं और एग्जाम में जिनसे संबंधित कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बने रहें यूट्यूब चैनल IndiaOldDays पे।